So guys, पिसली वीडियो मैंने आपको दिखाया कि मैं बनारस आ चुका था और अभी आप स्टेशन के फास के व्यू को देख सकते हो, यहाँ पर बहुत सारी खाने पीने की स्टेट फूट्स एवेलेबल होती हैं और अभी मैं निकल चुका हूँ वारानसी स्टेशन से अपने होस्टल की और So guys, अभी अब देख सकते हो बनारस के रोड को और यह है बनारस की गलिया So guys, finally अभी अपने होस्टल में पहुच चुका हूँ और यह बनारस का बहुत ज्यादा फेमस होस्टल है तो चलिए आपको यहाँ का टूर दूँगा बाद में एक सेपरेट वीडियो में So guys, मैं बनारस के गिपसी डारी होस्टल में रह रहा था जो की एक बंगबिट होस्टल है और यह काफी ज्यादा फेमस है ट्रैवलर्स के बीच में So guys, अभी मैं आपको बनारस में लेकर के आचुका हूँ और यह इविनिंग का टाइम है और अभी मैं गदोलिया मार्केट के बिल्कुल पास में हूँ और अभी आपको यहां का पुरा महौल दिखा पाऊ हूँ है बहुत ही अच्छा महौल है आपर So guys, अभी आप देख सकते हूँ गदोलिया का में चौक है और काफी जादा क्रावड़ेड एडिया होता है अभी तो मैं पीक सीजन में नहीं आया हूँ बट आप ऐसे अगर देखो कि यहां इतनी जादा क्रावड होती है और यह काशी चाट भंडार का है और अब देख सकते हूँ आपर कितनी जादा क्रावड होती ही लोगों की यहां पर खाने के लिए और यह शौप है गदोलिया मार्केट के बिलकुल पास में तो आप बनारस है तो यहां पर एक बास जरूर है अब देख सकते हूँ मैं यहां पर आगे जा रहा हूँ और यहां पर कितनी जादा क्रावड है क्योंकि अभी शाम का वक्त है और अभी लोग जा रहे दशाशमेव घाट की ओर जहां पर शाम की इवनिंग वाली आरती होती है और मैं भी आपको वहीं पर भी लेकर के जाने वाला हूँ दशाशमेव घाट जो की संध्या आरती के लिए फेमस है वारा नसी में और यहां पर संध्या आरती होती है और देख सकते हो कितनी जादा क्रॉड में लोग यहां पर इखटे होते हैं आप यहां पर आरती का लुप्त उठा सकते हो आके साथ में आप बोर्ट के थू भी आरती का दर्शन कर सकते हो सो काफी अच्छा जगह है और मैं आपको रिकमेंड करता हूँ हाइली कि आप यहां पर अराउंड साथ बजी तक साम में आ जाएं आरती देखने के लिए और अराउंड 45 मिनिट्स तक यह आरती चलती है सो आप इस आरती को इंजॉय कर सकते हो काफी अच्छा महाल होता है और यहां पर लोगों की काफी जादा भीड होती है सो मेक शूर अगर आप बनाना सारे हैं तो यहां पर एक बाद जरूर रहें सो गैज अब देख सकते हो मैं इस दसाश में घाट की वास हूँ और यह कितनी जादा क्राउड है आपके चारो और आप देख सकते हो कि अब देख सकते हो मैं हूँ दशाश में घाट पे और अभी मेरे बीचे आप देख सकते हो अभी मैं जा रहा हूं मा गंगा को इस पर्ष करने के लिए और आप अभी दशाश में घाट से अब देख सकते हो पूरे घाट का व्यू काफी खूपसूरत लगता है ये रात में लाइटिंग की विज़ा से और यहाँ पर आप देख सकते हो घाट के बगल में बहुत सारे बोट्स हैं यहाँ पर ये बोट्स आपको आरती के दर्शन करवाते हैं माल गंगा के दर्शन कर लिया उनको अभी जा रहा हूं यहां से बाहर दर्शाश में घाट से तो चलिए यहां से बाहर चलते हैं यहां पर घाट के पास आपको बहुत सारे वेंडर मिल जाएंगे जो की रूद्राक्स की माला कड़े वेगरा बेचते रहते हैं सो आप चाहे तो यहां पर शॉपिंग भी कर सकते हैं अगर आपको कुछ भी लेना हो तो यहां पर काफी सारी शॉप्स होती हैं मतलब इस तरह से वेंडर लगाते हैं और मेक्शूर दू बार गेन ओवर हेर और गाइस यहां पर देख सकते हो कितना खूसरा व्यू आ रहा ह रहा है घाट का जो कि मैं ट्राइ करूँगा मौनी में तीन बज जानेगा और वो आरती असी घाट के पास होती है सो अभी मैं दशाशमेव घाट से बाहर आ चुका हूँ अभी आप देख सकते हो और यहां पर जैसे ही आप घाट से बाहर आओ गया आपर काफी सारे स्टीट वेंडर से अगे रखते हैं सो आप इनसे फूड खरीज सकते हो या फिर आपको प्रशाद वेगरा गंगा जल कुछ भी खरीदना है तो आप यहां पर इन वेंडर से खरीज सकते हो यहां पर रोड की दोनों साइड अब देख सकतो काफी सारी शॉप से इवेन आप देख सकतो बनार्सी पान वेगरा इसे बहुत साथ में बहुत और फाप आरति देखके बाहरा और एक साथ बाहरे से जोग्त खाने के लिए और इसीरा प्रण में आपको घूमने का मजह आएगा जैसे ही मैं बाहर आया मुझे मोमोज का श्टॉल दिखा तो मैंने वेज मोमोज ले लिया और आप देख सकते हो यह मात्र 20 रुपए का इतना सारा मोमोज है और अभी उपर में उस रिच्टिट में जा रहा हूँ लंच करने के लिए यह एक एवरेज मीडियम क्लास रिच्टिट था जो की डीसेंट था प्राइस के अकॉर्डिंग भी रिच्टिट काफी डीसेंट है तो अभी ओर्डर करता हूँ अपना खाना तो दोस्तों भी खाना ओडर कर दिया और मैंने मंगाया है तंदूरी रोटी और पालक पनी जो की काफी अच्छा टेस्ट में था और अभी अब देख सकते हो यही मैं आज इनर करने वाला हूँ तो गाइस होप यू लाइक देख सकते हैं तो आपसे नेक्स व्लॉग में टप्टर के लिए गुडबाई टेक केर श्टेट यूण फो देख सकते हैं